हे दोस्तों welcome back to our YouTube channel Trading Actions. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं yes bank के स्टॉक के बारे में। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, मैंने यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा दिया है। वीडियो में एंड तक बने रहिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से आपको टेक्निकल लेवल्स इसके समझाने वाला हूँ, ताकि आपको इसमें जो है कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपको कहाँ पर बाय करना है, कहाँ पर स्टॉप लॉस रखना है और कहाँ पर आपको टारगेट सेट करना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, ऊपर के साइड में मैंने एक रेजिस्टेंस जोन मार्क किया है और नीचे के साइड में मैंने सपोर्ट जोन मार्क किया है। रेजिस्टेंस जोन की बात करेंगे तो चौदह रुपये पचास पैसे से लेके चौदह रुपये सत्तर पैसे का बहुत ही इंपॉर्टेंट एक रेजिस्टेंस जोन है। स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम इसी जोन पे आने के बाद में आप देखिए यहीं से हमें गिरावट देखने को मिल चुकी है। बहुत ज़्यादा बार इसी को यहाँ पे टच करने के बाद हमें इसमें जो है गिरावट देखने को मिलती है, रिजेक्शन देखने को मिलता है। इसी को रेजिस्टेंस जोन कहते हैं। अभी देखिए यहाँ पे नीचे के साइड में मैंने एक सपोर्ट जोन मार्क किया है। यहाँ पे आप देखिए स्टॉक यहाँ पे जब भी आता है तो हमें यहाँ से बाइंग साइड मूवमेंट देखने को मिलती है, तो इसको कहते हैं सपोर्ट जोन। अभी देखिए इसमें क्या है, स्टॉक ऑलमोस्ट यहाँ पे सितंबर से लेके अप्रैल तक यानी कि ऑलमोस्ट सात से आठ मंथ हो गए हैं, स्टॉक जो है इसी चैनल में चल रहा है। अभी इसमें आपको बाइंग कैसे करना है, प्ले कैसे करना है, मैं आपको बता देता हूं। जब भी स्टॉक जो है सपोर्ट लेवल पर आ जाता है तो हमें यहां से बाइंग साइड अपॉर्चुनिटीज में मिल जाती है। देखिए यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आने के बाद में यहाँ पे बुलिश हरामी पैटर्न बना। बुलिश हरामी पैटर्न बनने के बाद में नीचे के साइड का स्टॉप लॉस रखेंगे, बाय में जाएंगे, टारगेट हमारा रेजिस्टेंस रहेगा। फिर अगेन नीचे आया, नीचे आने का वेट करेंगे, यहाँ पे आ गया, बुलिश इंगल्फिंग पैटर्न बन चुका। अगर आपने कैंडलस्टिक पैटर्न सीखे हैं तो आपको ये पता होगा, यहाँ पे ये पैटर्न बन चुका। फिर यहाँ पे अगेन बाइंग साइड मूवमेंट पे देखने को मिली। फिर अगेन यहाँ पे नीचे आया, नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए एक मॉर्निंग स्टार पैटर्न बना है। मॉर्निंग स्टार पैटर्न जो है तीन कैंडल मिलके बनता है, एक रेड कैंडल डोजी और उसके बाद में जो होती है ग्रीन कैंडल बुलिश चाहिए होती है हमें। रेड कैंडल के बॉडी के ऑलमोस्ट 65 से 80 परसेंट ऊपर के साइड में हमें इसकी क्लोजिंग चाहिए होती है। तो यहाँ पे मॉर्निंग स्टार पैटर्न बना, तो यहाँ से अगेन हमें इसमें जो है बाइंग साइड मूवमेंट देखने को मिली। अब इसमें इस तरह के पैटर्न्स बनने के बाद हम नीचे के साइड का स्टॉप लॉस रखेंगे और बाइंग के साइड प्लान करेंगे। तो यहाँ पे तो था यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस, लेकिन फाइनली हमें यहाँ पे ब्रेकआउट भी देखने को मिला। कैंडल जो है ऊपर के साइड में सस्टेन भी कर चुकी थी। अभी देखिए जब भी ब्रेकआउट होते हैं ऊपर जाता है, फिर रिटेस्ट के लिए नीचे आता है। अब ये जब रेजिस्टेंस होता है, ये रेजिस्टेंस था इसके लिए, ठीक है। फिर यहाँ पे ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट मिलने के बाद में यही रेजिस्टेंस इसके लिए सपोर्ट का काम करता है। मतलब कि अभी ये नीचे आएगा, नीचे आएगा तो इसके लिए सपोर्ट का काम करेगा। अगर से यहाँ पे सपोर्ट लेके अगर हमें मंडे के दिन अगर ग्रीन कैंडल यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिल जाती है ऊपर के साइड में, तो ये कंफर्म हो जाएगा, यहाँ से अगेन स्टॉक जो है हमें बाइंग साइड मूवमेंट देखने को मिल सकती है। अभी देखिए इसको रेक्टेंगल पैटर्न कहते हैं, बुलिश रेक्टेंगल पैटर्न इसका नाम है। इसमें आपको टारगेट कैसे सेट करने होते हैं मैं आपको सिखा दूंगा, ध्यान से सुनिएगा। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का जितना गैप होता है इसको हम यहाँ से एक ट्रेंड लाइन से ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ करने के बाद में इसी ट्रेंड लाइन को उठा के इस तरह से ऊपर के साइड में रख लेंगे। अभी देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ से लेके यहाँ तक का हमारा टारगेट हो जाएगा ऑलमोस्ट सोलह रुपये पचानवे पैसे से लेके सत्रह रुपये का अपना टारगेट हो जाएगा। फिर हम थोड़ा सा जूम आउट करके देखते हैं यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस है क्या। अभी देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे भी सेम लेवल पे एक रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है, मतलब कि हमारा टारगेट जो है हमने सेट किया है, क्योंकि यहाँ पे आप देखिए मल्टीपल टाइम यहाँ पे भी आने के बाद में हमको रिजेक्शन देखने को मिले हैं। तो ये वाला जो हो जाएगा इसके लिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस बन जाएगा। तो ये सारी चीज़ें तो हो गई टेक्निकल। अगर से आपने नीचे के लेवल से बाय किया है, अगर आप स्टॉक को होल्ड कर रहे हो तो आपका बहुत ही अच्छा प्रॉफिट चल रहा होगा। तो स्टॉक को होल्ड करिए, इसके नीचे का स्टॉप लॉस रखिए, क्योंकि अगर से इसको ये ब्रेक कर देता है तो फिर अगेन हमें इसमें जो है सेलिंग देखने को मिल सकती है। अगर ये ब्रेक नहीं होता है, अगेन यहाँ से बाइंग साइड मतलब कि एक बुलिश कैंडल बन जाती है वन डे टाइम फ्रेम में, तो अगेन हम इसमें जो है कंटिन्यू करेंगे ऊपर के साइड में। तो हमें क्या करना है, इसके नीचे का स्टॉप लॉस रखना है, नीचे का स्टॉप लॉस रख के स्टॉक को जो है होल्ड करना है। अगर से कोई फ्रेश बाय करना चाहता है, न्यू एंट्री लेना चाहता है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे जो है एक ग्रीन कैंडल क्लोज होने का वेट करोगे। सेम जैसे मैंने अभी बता दिया है, यहाँ का नीचे का स्टॉप लॉस रहेगा आपका छोटा सा और टारगेट आपका बहुत बड़ा हो जाएगा। देखिए ऑलमोस्ट यहाँ पे अभी करंट प्राइस चल रहा है इसका 14.55, तो आपका टारगेट यहाँ पे सत्रह रुपये के आसपास निकल कर आ जाएगा। तो छोटा सा स्टॉप लॉस रहेगा, टारगेट आपका बहुत ही अच्छा बड़ा यहाँ पे रहेगा। देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह से टेक्निकल एनालिसिस वर्क करता है। अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हैं तो इन सारी डिटेल्स को चेक करके ही कोई भी स्टॉक में इन्वेस्ट करिए, ट्रेडिंग करिए। बिना सीखे स्टॉक मार्केट में कुछ भी मत करिए, बहुत ज़्यादा रिस्की होता है। आप खामखा कोई भी ऊपर लेवल्स पे अगर फंस जाएंगे तो आपको बहुत ही बड़ा लॉस हो सकता है। तो अगर से आप भी मेरी तरह से लेवल्स देखकर, लेवल्स फाइंड करके, टेक्निकल एनालिसिस करके ट्रेडिंग करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो हम वन मंथ का कोर्स भी कंडक्ट करते हैं, जिसमें आपको बेसिक से लेके पूरा एडवांस तक का टेक्निकल एनालिसिस सिखाया जाएगा। जो क्लास चलेगा हमारा वो गूगल मीट से लाइव चलेगा। तो अगर आपको कोर्स के रिलेटेड कोई क्वेरीज है, कोई डाउट्स है, तो मुझे आप Instagram पर मैसेज करके पूछ सकते हो, वहाँ मैं आपको रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको बात बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, Upstox में फ्री में डीमैट अकाउंट ओपनिंग चल रही है। आपने अभी तक वहाँ पे ओपन नहीं किया है तो ओपन कर लीजिए। लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। तो अगर से वहाँ से आप अकाउंट ओपन कर लेते हैं तो आपको मेरी तरफ से कुछ आपको टिप्स मिलेंगे, आपको ट्रेडिंग के रिलेटेड। मैं आपका क्लास कंडक्ट करूँगा एक दिन के लिए, वेबिनार ले लूँगा मैं आपका, तो उसमें आपको बेसिक बेसिक सारी चीज़ें जो होती है मैं आपको वहाँ पर समझाऊँगा और आपका फर्स्ट ट्रेड में आपको कैसे करना है ये भी गाइड करूँगा। अगर से आप लिंक से करते हैं और आपका यूज़र आईडी अगर मेरे इसमें मैच कर जाता है, आपने मेरे लिंक से किया है, तो फिर मैं आपको उन सारी डिटेल्स आपको मैं बता दूंगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए नए हो तो फिर चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन पर भी क्लिक करिए। ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस मैंने अपने चैनल पर अपलोड किए हैं, आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिए। देखिए मैंने सारे वीडियोज़ में टेक्निकल एनालिसिस पे ही बताया है, कहाँ पर आपको स्टॉप लॉस रखना है, कहाँ पर बाय करना है, ताकि आप भी सीखें जो क्लास ज्वाइन नहीं कर पाते हैं उनके लिए ये इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो फिर वहाँ से आप सीख सकते हैं थोड़ा बहुत, ठीक है। आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था, मिलते हैं अनदर नई वीडियो के साथ इसी यूट्यूब चैनल में, तब तक के लिए टेक केयर।